शासन द्वारा लोगों की समस्या का समधान कराने के लिए 181 CM हलप लाइन नंबर चालू किया गया है। ग्रामीडों द्वारा किसी भी विभाग के अधिकारी अगर उनकी बात ना सुने तो ग्रामीडों को मजबूरी में 181 का सहरा लेना पड़ता है। ऐसा ही मामला सागर जिले की गौर्ज हामर थाना शेत्र अंतरगत मनी जमुनिया से सामने आया है। CM हलप लाइन नंबर पर फर्यादी बाबू बसोर निवासी मनी जमुनिया ने गौर्ज हामर टी आई संगीता सिंग की 181 पर शिकायत दर्ज की। इसी बाद को लेकर फर्यादी को थाने में बुला कर टी आई संगीता दौरा बेरहमी से मार पीट की गई। फर्यादी का कसूर सिर्फ इतना था कि थाना टी आई की 181 पर शिकायत दर्ज करवाई है। फर्यादी ने बताये कि एक साल पहले वाहित खान जो की देवरी का निवासी था उसको 42 नग बकरी बेची थी। बकरी के पैसे माँगे तो वाहित खान दौरा पैसे देने से इंकार कर दिया। लगभग 8-10 दिन पहले एक और जावर थाने में F.I.R. दर्ज करवाने गए तो T.I. मेटम ने बिना रिपोर्ट लेखे थाने से भगा दिया। फर्यादी के F.I.R. नहीं लिखे जाने को लेकर उसने C.M. Help Line No. 180 पर T.I. संगीता सिंग की शिकायद दर्ज करवा दी। शिकायद को लेकर अब पुलिस द्वारा फर्यादी पर दवाब बनाय जा रहा था कि शिकायद वापस ले लें और इसी बात को लेकर फर्यादी को थाने बोलाया। खाना-प्रभारी संगीता सिंग भड़क उठी और शिकायत वापस लेने का दवाब बनाने लगी। शिकायत वापस न ले जाने पर टी आई द्वारा मार बीट की गे। इसके बाद टियाई द्वारा मेरा ही मुबाइल चीन कर डायल हंड्रेट पर कॉल किया और डायल हंड्रेट से देवरी अस्पताल में दवाई करवाने ले गए इस मामले में पुलिस्ताना गौर जामर की नेरिक शक संगीता सिंग का कहना है कि वाहित खान से जगड़ा करने के बाद बाबू बसोर को भुलाए गया था वो शराप पिया हुआ था और 181 से कुछ भी लेना देना नहीं है वह बाहर जगड़ा करके आया है और जो कुछ बोल अर्थाने में कोई सुना इसी ना समझ में आई तो हमने फिर 181 पे कंपलेंड की तो 181 पे कंपलेंड करी हमने तो फिर उनने पुलिस वालों नहीं बुला कर मम्मी और पापाते तो इनको सब को बाहर खड़ा कर दिया और बोले कि तुम जाओ और इसको अंदर करो तुमारी सिकायत क्यों करी किया रहते कि तुमने एक सक्क्राइशी पोन क्यों लगाया था